गुड इवनिंग डियर स्टूडेंट आज हम लोग ह्यूमन एनाटॉमी में जिस टॉपिक्स के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं, वो बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक्स है। उसका नाम क्या है? ब्लड है। आज हम लोग ब्लड के बारे में स्टडी करेंगे। उससे पहले थोड़ा सा ऑर्गेनिज्म के बारे में जान लेंगे। जो इस अर्थ पे मतलब जो भी जीव होते हैं, वो चाहे एक कोष की हो, चाहे बहुकोश की हो, सबको सर्वाइव करने के लिए ऊर्जा चाहिए। और वो जो ऊर्जा होती है, एनर्जी होती है, हमको किससे मिलती है? फूड से मिलती है। और ये जो फूड होता है जब डाइजेस्ट होता है, डाइजेस्ट होकर के सेल के पास पहुंचता है, तो सेल के पास पहुंचने पर इस फूड का होता क्या है, इस फूड को ऑक्सीजन की प्रेजेंस में इसका ऑक्सीडाइजेशन करवाया जाता है। और ऑक्सीडाइजेशन जब करवाया जाता है तो उससे एटीपी बनती है और कुछ वेस्ट मटेरियल्स निकलते हैं। उस जो वेस्ट मटेरियल्स होते हैं उसको क्या किया जाता है, सेल से बाहर निकाल दिया जाता है और एटीपी को सेल क्या करती है, कंज्यूम कर लेती है फिजिकल वर्क में, ठीक है। तो ये जो फूड मटेरियल्स होता है जब डाइजेस्ट हो जाता है तो इसको सेल तक पहुंचाने के लिए जो मीडियम्स होते हैं हर जीव में अलग-अलग होते हैं। जैसे छोटे जीव की बात कर ले तो उस डाइजेस्टेड फूड मटेरियल को पहुंचाने का काम वाटर करता है। कौन करता है? वाटर करता है। जैसे सिलेंट्रेटा की बात कर लेते हैं, टिनोफोरा की बात कर लेते हैं, स्पंज की बात कर ले, हाइड्रा की बात कर ले, तो इसमें क्या होता है, जो फूड होता है वो वाटर के माध्यम, क्योंकि ये एक्वेटिक एनिमल्स होते हैं और ये पानी में पाए जाते हैं, तो जो फूड मटेरियल्स होता है वाटर के वाटर पे फ्लोटिंग करते हुए सेल के पास पहुंचता है, मतलब हाइड्रा के पास पहुंचता है, सिलेंट्रेटा के पास पहुंचता है, तो वो लोग क्या करते हैं, उसको सेल के अंदर इनटेक कर लेते हैं और उसको आ, मतलब कंबसन में इन्वॉल्व कर लेते हैं, यानी ऑक्सीडेशन में इन्वॉल्व करके उससे एनर्जी कंज्यूम कर लेते हैं। वहीं बात कर ले हायर एनिमल्स जो बहुत सारी कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं, इंक्लूडिंग ह्यूमन बीइंग। जैसे हमारे बॉडी में मिलियंस ऑफ सेल हैं, तो हर सेल को क्या चाहिए, न्यूट्रिशन चाहिए। अब वो न्यूट्रिशन किससे मिले, हर सेल को एनर्जी चाहिए या न्यूट्रिशन चाहिए, वो न्यूट्रिशन उस सेल तक पहुंचाने का जो काम करता है वो कौन करता है, ब्लड करता है। क्योंकि जब न्यूट्रिशन पहुंचेगा तभी न्यूट्रिशन का कंबसन होगा, कंबसन करके एनर्जी मिलेगी। तो ब्लड एक ऐसा मीडियम होता है, ब्लड क्या है, एक मीडियम होता है जो न्यूट्रिएंट को और गैसेज को कहाँ पहुँचाता है, सेल के पास पहुँचाता है। किसके पास पहुँचाता है, सेल के पास पहुँचाता है। अब बात कर लेते हैं कि ब्लड जो होता है किस नेचर का होता है, इसका पीएच क्या होता है और क्या कौन से टिश्यू में आता है। तो ब्लड एक स्पेशल टाइप का कनेक्टिव टिश्यू होता है। ब्लड क्या होता है, ब्लड एक स्पेशल टाइप का कनेक्टिव टिश्यू होता है और इसका कैसा होता है, फ्लूइड इन नेचर होता है, लिक्विड होता है, कैसा होता है, तरल होता है, ठीक है। चलिए, स्पेशल टाइप का इसलिए कहा जाता है क्योंकि जितने भी कनेक्टिव टिश्यू होते हैं वो किसी पर्टिकुलर पार्ट को कनेक्ट करते हैं, लेकिन ब्लड एक ऐसा कनेक्टिव टिश्यू है जो हमारे बॉडी की एक एक सेल को कनेक्ट करता है। मतलब हमारे बॉडी की एक एक सेल को क्या पहुंचाता है, न्यूट्रिशन प्रोवाइड करवाने का काम करता है, उनको ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट करता है, उनके बेस्ट मटेरियल को वहाँ से निकालने का काम करता है। तो इसी वजह से ब्लड एक स्पेशल टाइप का कनेक्टिव टिश्यू कहा जाता है। वहीं बात कर ले पीएच की, तो जो ब्लड का पीएच होता है ये 7.4, कितना होता है, 7.4, यानी स्लाइटली एल्कलाइन नेचर का होता है। कैसा होता है? थोड़ा हल्का क्षारीय नेचर का होता है, मतलब स्लाइटली एल्कलाइन या बेसिक नेचर का होता है। वहीं बात कर ले ब्लड की जो स्पेसिफिक ग्रेविटी होती है, ब्लड की स्पेसिफिक ग्रेविटी 1.05 होती है। अब ये स्पेसिफिक ग्रेविटी क्या होती है? स्पेसिफिक ग्रेविटी का मतलब होता है कि density of blood with respect to density of water. Water के कंपेयर में जो ब्लड होता है उसकी डेंसिटी थोड़ी ज़्यादा होती है, और कितना ज़्यादा होती है? 0.5। तो कितना होता है? 0.5। तो जो स्पेसिफिक ग्रेविटी होती है ब्लड की होती है 1.05, क्योंकि वाटर की जो डेंसिटी होती है होती है 1, और ब्लड की डेंसिटी कितनी होती है 1.05। तो 1.05 को अगर 1 से डिवाइड करेंगे तो वही वैल्यू आएगी, क्योंकि उस वैल्यू में कुछ चेंज नहीं होने वाला है। तो इस वजह से जो ब्लड की स्पेसिफिक ग्रेविटी होती कितनी होती है 1.05 होती है, ठीक है। ब्लड का पीएच कितना होता है 7.4 होता है। ब्लड एक स्पेशल टाइप का कनेक्टिव टिश्यू होता है। ब्लड का नेचर कैसा होता है स्लाइटली एल्कलाइन होता है। कैसा होता है? स्लाइटली एल्कलाइन होता है। अब वहीं बात कर लें फंक्शन का, तो ब्लड का काम क्या होता है? ब्लड क्या करता है? गैसियस ट्रांसपोर्टेशन का काम करता है। हमारे बॉडी में गैस को क्या करता है ये एक एक टिश्यू तक पहुंचाने के, एक एक सेल तक पहुंचाने का काम कौन करता है? ब्लड करता है। वहीं बात कर लें न्यूट्रिशन की, न्यूट्रिशन को हमारे बॉडी में एक सेल से दूसरे मतलब एवरी सेल तक पहुँचाने का काम कौन करता है? ब्लड करता है। ब्लड ही एक ऐसा मीडियम है जो न्यूट्रिएंट और गैस का ट्रांसपोर्ट करके सेल तक पहुंचाने का काम करता है। वहीं बात कर ले सेल के जो वेस्ट मटेरियल्स होते हैं उसको सेल से बाहर निकालने का यानी एक्सक्रीशन कराने का भी काम कौन करता है? ब्लड करता है। हमारे बॉडी में दुनिया भर की एंडोक्राइन ग्लैंड्स होती हैं जिससे हार्मोन्स निकलते हैं जो इंटरसेलुलर मैसेंजर का काम करते हैं। अब ये जो हार्मोन्स होते हैं ब्लड में रिलीज कर दिए जाते हैं और ये स्पेशल किसी स्पेशल टारगेट के आर्गन्स पे जा करके बाइंड करके वर्क को परफॉर्म करते हैं। अब इस हार्मोन्स को ट्रांसपोर्टेशन मतलब जो हार्मोन्स निकला उसके ट्रांसपोर्टेशन का भी काम कौन करता है? ब्लड ही करता है, ठीक है। तो हार्मोन का ट्रांसपोर्टेशन करता है। वहीं बात कर लेते हैं ब्लड में डब्ल्यूबीसी एक सेल्स पाई जाती है जिसको बोलते हैं white blood cells. White blood cells एक ऐसी सेल्स होती है जो हमारे बॉडी को मतलब बीमारियों से रक्षा करती है, हमारे बॉडी में ताकि कोई टाइप, किसी टाइप की बीमारी ना हो, तो नहीं बॉडी को क्या करता है बीमारियों से प्रोटेक्ट करने का काम भी करता है। तो फंक्शन जान लेते हैं ब्लड के कौन कौन से होते हैं। तो ब्लड कौन कौन सा काम करता है? Transportation of gases and nutrient to various body tissue, यानी बहुत जो हमारे बॉडी के अनेक तरह के टिश्यू है सबको पास क्या ले जाता है? गैस और न्यूट्रिएंट ट्रांसपोर्ट करता है। Transport waste product from tissue to help in excretion, tissue के जो वेस्ट प्रोडक्ट होते हैं उसको क्या करता है? ट्रांसपोर्ट करके बाहर निकालता है और किस में हेल्प करता है? एक्सक्रीशन में हेल्प करता है। वहीं बात कर लेते हैं it carry hormone from endocrine gland to various body part. हमारे जो क्या नाम है, एंडोक्राइन ग्लैंड से रिलीज होने वाले हार्मोन्स होते हैं, उनका भी ट्रांसपोर्टेशन करता है कौन, ब्लड करता है। वहीं बात कर लेते हैं, it content W B C which protect body from disease. इसमें क्या पाई जाती है, डब्ल्यू बी सी पाई जाती है जो हमारी बॉडी को बीमारियों से रक्षा करती है, हमारी बॉडी को बीमारियों से बचाती है, ठीक है। अब हम लोग बात करेंगे कंपोजिशन। जैसे ब्लड क्या होता है, हम लोग देखते हैं थोड़ा सा चोट लगती है तो रेड रेड कलर का कुछ निकल जाता है, तो हम लोग बोलते हैं ये ब्लड है। लेकिन वो जो ब्लड होता है वो बहुत सारी चीज़ों से मिल करके बना होता है। क्या होता है, बहुत सारी चीज़ों से मिल करके बना होता है। अभी हम लोग बात करेंगे कंपोजिशन ऑफ ब्लड की। क्या बात करेंगे, कंपोजिशन ऑफ ब्लड की। तो ब्लड में हम लोग ने क्या क्या अभी जाना, ब्लड का पीएच 7.4 होता है, ब्लड स्पेशल टाइप का कनेक्टिव टिश्यू होता है, ब्लड की स्पेसिफिक ग्रेविटी 1.05 होती है, ब्लड का नेचर स्लाइटली कैसा होता है, बेसिक नेचर होता है या स्लाइटली एल्कलाइन नेचर होता है। काम क्या करता है, न्यूट्रिएंट एंड गैसेस के ट्रांसपोर्टेशन में काम करता है, वेस्ट मटेरियल्स के एक्सक्रीशन में काम करता है, हार्मोन के ट्रांसपोर्टेशन में काम करता है, और क्या कर, काम करता है, कंटेंट, हाँ डब्ल्यू, हाँ हार्मोन के ट्रांसपोर्टेशन में काम करता है। और इसमें डब्ल्यू बी सी पाई जाती है, और डब्ल्यू बी सी करती क्या है, डब्ल्यू बी सी डब्ल्यू बी सी हमारे बॉडी को डिजीज से यानी बीमारियों से प्रोटेक्ट करने का काम करते हैं, ठीक है। चलिए अभी हम लोग बात करेंगे कंपोजिशन ऑफ ब्लड। किसकी बात करेंगे कि ब्लड में क्या-क्या चीज़ें पाई जाती हैं, ठीक है। चलिए साहब अब हम लोग बात करेंगे कंपोजिशन ऑफ ब्लड की। क्या है, चलिए साहब बात करते हैं कंपोजिशन ऑफ ब्लड, यानी ब्लड में क्या-क्या चीज़ें पाई जाती हैं। Composition of composition of blood. तो ब्लड जो होता है ये कई सारी चीज़ों से मिल करके बना हुआ होता है, लेकिन ब्लड के जो कंपोजिशन की बात करें तो बेसिकली ब्लड को हम लोग दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। ब्लड का जो सबसे मेजर यानी ज़्यादा वाला पार्ट होता है वो बोला जाता है प्लाज्मा, और जो कम पार्ट होता है उसको बोलते हैं सेलुलर एलिमेंट। क्या बोलते हैं, सेलुलर एलिमेंट। तो ब्लड के कितने पार्ट हो जाते हैं, दो पार्ट होते हैं। कौन कौन से साहब, एक को बोला जाता है प्लाज्मा, क्या बोलते हैं, प्लाज्मा। दूसरा जो पार्ट होता है उसको बोलते हैं क्या, सेलुलर एलिमेंट्स। सेलुलर एलिमेंट्स, और इसको फॉर्म्ड एलिमेंट भी कहते हैं, फॉर्म्ड एलिमेंट्स। तो ब्लड के कितने पार्ट हो जाते हैं? ब्लड को बेसिकली दो पार्ट में डिवाइड किया जाता है। एक को बोला जाता है प्लाज्मा, दूसरे को बोला जाता है सेलुलर एलिमेंट। यानी ब्लड में क्या होता है, कुछ मतलब लिक्विड मटेरियल्स भरा हुआ होता है और क्या होता है उसमें कुछ सेल्स पाई जाती हैं। तो दो पार्ट में डिवाइड कर देते हैं, एक को बोलते हैं प्लाज्मा, दूसरे को बोलते हैं सेलुलर एलिमेंट। अब बात कर लें कि प्लाज्मा कितना परसेंट होता है ब्लड का और सेलुलर कंपोनेंट कितना परसेंट होता है ब्लड का। तो प्लाज्मा ब्लड में मेजर कंपोनेंट है, ब्लड का जो मेजर कंपोनेंट है प्लाज्मा होता है और कितना परसेंट होता है ब्लड का पचपन, फिफ्टी फाइव परसेंट पार्ट, कितना 55% पार्ट जो होता है प्लाज्मा होता है। और वहीं बात कर लेते हैं रिमेनिंग 45% पार्ट कौन होता है, सेलुलर एलिमेंट होता है। कौन होता है? सेलुलर एलिमेंट होता है, ठीक है। तो ब्लड में सबसे ज़्यादा कौन होता है? प्लाज्मा होता है, पचपन परसेंट होता है। ब्लड सेल्स कितनी होती हैं? पैंतालीस परसेंट होती है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं ब्लड का जो प्लाज्मा होता है इसमें क्या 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 चीज़ें पाई जाती हैं, जो कि मेजर पार्ट है। तो मेजर पार्ट है जो प्लाज्मा होता है कई सारी चीज़ों से मिलकर के बना। सबसे पहली बात तो बात कर लेते हैं जो प्लाज्मा होता है उसका कलर कैसा होता है। जो प्लाज्मा होता है इसका कलर स्ट्रॉ कलर होता है। स्ट्रॉ कलर मतलब स्किन कलर एक तरीके से बोल दीजिए। स्ट्रॉ मतलब होता है गाँव में मतलब स्किन कलर, एक तरीके से समझ के चलिए स्किन कलर का होता है। कैसा होता है? स्किन कलर का होता है, स्ट्रॉ कलर बोला जाता है इसका, तो स्किन कलर का होता है। प्लाज्मा में कई सारी चीज़ें पाई जाती है। प्लाज्मा में सबसे ज़्यादा जो चीज़ पाई जाती है वो होता है वाटर। प्लाज्मा में सबसे ज़्यादा क्वांटिटी में वाटर पाया जाता है। कितना पाया जाता है? नब्बे से लेकर के बानवे परसेंट, यानी नब्बे से लेकर के बानवे परसेंट प्लाज्मा में क्या होता है? वाटर होता है। तो सबसे पहले प्लाज्मा कंटेंट की बात कर लें तो प्लाज्मा में सब क्या पाया जाता है? वाटर। कितना होता है साहब? Ninety two, ninety two percent, नब्बे से लेकर के बानवे परसेंट। फिर उसके बाद आता आता है प्लाज्मा प्रोटीन्स। क्या पाई जाती हैं? प्रोटीन्स पाई जाती है, जिसको बोलते हैं प्लाज्मा प्रोटीन। ये जो प्लाज्मा प्रोटीन्स होती है ये छः से लेकर के आठ परसेंट होती है। कितनी होती है? सिक्स टू एट परसेंट। कितनी होती है? सिक्स टू एट परसेंट होती है। वहीं बात कर ले और क्या पाया जाता है, जो हम लोग खाना खाते हैं जब वो डाइजेस्ट हो जाता है तो डाइजेस्ट होने के बाद ब्लड के थ्रू ट्रांसपोर्ट किया जाता है, लेकिन ब्लड के जिस कंपोनेंट में वो न्यूट्रिएंट रहता है वो वो होता है प्लाज्मा। कौन होता है? प्लाज्मा। यानी जो डाइजेस्टेड फूड मटेरियल्स होते हैं एब्जॉर्ब होने के बाद ब्लड में कहाँ पे रहते हैं, पाए जाते हैं? प्लाज्मा के अंदर। कहाँ पाए जाते हैं? प्लाज्मा। यानी न्यूट्रिएंट भी इसी प्लाज्मा के अंदर होते हैं, न्यूट्रिएंट, न्यूट्रिएंट्स हो गए। वहीं बात कर लें मिनरल्स की, हम लोग जो खाना खाते हैं उसमें मिनरल्स लेते हैं तो बहुत सारे, जैसे हम लोग खाते हैं खाना तो उसमें क्या डालते हैं? नमक डालते हैं, एन ए सी एल डालते हैं। एन ए सी एल आगे जाके क्या है? मिनरल्स का ही तो पार्ट है। तो जो मिनरल्स होता है वो भी कहाँ पे होता है? प्लाज्मा में होता है। कहाँ पे पाया जाता है? मिनरल्स इसी प्लाज्मा में होते हैं, मिनरल्स। अच्छा, हमको चोट लगती है तो हमारा ब्लड थोड़ी देर बाद लीकेज करता है, लीकेज करने के बाद थोड़ी देर बाद क्या होता है? क्लॉट कर जाता है, जम जाता है। तो उसके जमने के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होते हैं? क्लॉटिंग फैक्टर्स। वो जो क्लॉटिंग फैक्टर्स होते हैं वो भी कहाँ पाए जाते हैं? प्लाज्मा में। तो क्लॉटिंग फैक्टर्स कहाँ होते हैं? प्लाज्मा में। क्लॉटिंग फैक्टर्स, ठीक साहब। तो बात कर लेते हैं प्लाज्मा में क्या-क्या चीज़ें पाई जाती हैं। प्लाज्मा में water, proteins, nutrient, minerals and clotting factor. सबसे ज़्यादा प्लाज्मा में क्या होता है? वाटर होता है 90 से 92%, उसके बाद प्रोटीन होती है 6 से लेकर के 8% तक, उसके बाद न्यूट्रिएंट्स होते हैं। न्यूट्रिएंट्स में जैसे न्यूट्रिएंट्स में कार्बोहाइड्रेट किसी ने इंटेक किया तो किसी में कन्वर्ट हुआ ग्लूकोज में, ग्लूकोज हुआ, अमीनो एसिड हुआ, और क्या हो सकता है, फैटी एसिड हुआ, फैटी एसिड, ग्लिसरॉल, ये सब कहाँ पे होते हैं न्यूट्रिएंट? इसी प्लाज्मा के अंदर पाए जाते हैं। वहीं बात करते हैं मिनरल में sodium, chloride ions, bicarbonate ion, calcium ion, ये सब के सब कहाँ पे पाए जाते हैं? ये sodium ions, chloride ion, bicarbonate ion, calcium ion, ये सब के सब जितने भी मिनरल्स हैं सब के सब कहाँ पाए जाते हैं? प्लाज्मा के अंदर पाए जाते हैं। वहीं पे बात कर लेते हैं क्लॉटिंग फैक्टर। क्लॉटिंग फैक्टर जैसे प्रोथ्रोम्बिन, फाइब्री, क्या नाम है, प्रोथ्रोम्बिन हुआ, और क्विक लेवाइल फैक्टर्स हुए, कई सारे फैक्टर्स होते हैं। लगभग ये फैक्टर्स कितने होते हैं? 11 होते हैं, 13 होता है, लेकिन हम लोग बेसिकली 11 से पढ़ते हैं, ठीक है। तो जो जितने भी क्लॉटिंग फैक्टर्स होते हैं ये सब कहाँ पे पाए जाते हैं? इसी प्लाज्मा के अंदर पाए जाते हैं। वहीं पे बात कर लेते हैं प्रो-, प्लाज्मा प्रोटीन। प्लाज्मा जो प्रोटीन होती है बेसिकली तीन टाइप की होती है। कौन कौन सी होती है? एक को बोला जाता है एल्ब्यूमिन। क्या बोला जाता है? एल्ब्यूमिन। देखेंगे प्लाज्मा जो प्रोटीन होती है ये तीन टाइप की होती है। एक को बोलते हैं एल्ब्यूमिन, एक को बोलते हैं एल्ब्यूमिन, दूसरे को बोलते हैं ग्लोब्यूलिन, ग्लोब्यूलिन, और तीसरे को बोला जाता है क्या, पहले को बोलते हैं, एक को बोलते हैं एल्ब्यूमिन, दूसरे को बोलते हैं ग्लोब्यूलिन, और तीसरे को बोलते हैं फाइब्रिनोजन। क्या बोलते हैं? फाइब्रिनोजन। क्या बोलते हैं? फाइब्रिनोजन। ये जो एल्बुमिन है, ग्लोब्यूलिन है, फाइब्रिनोजन, ये तीनों को बोला जाता है प्लाज्मा प्रोटीन। ये जो प्लाज्मा प्रोटीन होती है इसकी सिंथेसिस, मतलब इसको जो बनाता है लीवर, कौन बनाता है इसको? इसकी सिंथेसिस लीवर करता है। लेकिन वही बात करें ये पाया कहाँ जाता है? तो ये प्लाज्मा के अंदर पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है? प्लाज्मा के अंदर पाया जाता है। कौन कौन सी प्लाज्मा प्रोटीन होती है? एक एल्बुमिन होती है, दूसरी ग्लोब्यूलिन होती है, तीसरी फाइब्रिनोजेंस होती है। इनके फंक्शंस अलग-अलग होते हैं। वहीं बात कर लेते हैं एल्बुमिन की। जो एल्बुमिन नामक, अ, प्लाज्मा प्रोटीन्स होती है, ये बॉडी हमारे बॉडी में आस्मोटिक बैलेंस करती है। आस्मोटिक बैलेंस वह बैलेंस होता है जिसकी वजह से हमारे बॉडी में वाटर का कंटेंट बना रहता है। कौन बना रहता है? वाटर का कंटेंट बना रहता है। तो यानी ऑस्मोटिक प्रेशर क्रिएट करवाती है और ऑस्मोटिक बैलेंस क्रिएट करवाने का काम कौन करती है? प्लाज्मा प्रोटीन कर, अ, प्लाज्मा प्रोटीन में एल्बुमिन करवाती है। एल्बुमिन का काम क्या होता है? आस्मोटिक बैलेंस में, आस्मोटिक बैलेंस प्लाज्मा प्रोटीन में एल्बुमिन आस्मोटिक बैलेंस करवाने का। वहीं बात कर लेते हैं ग्लोबुलिन प्रोटीन। ये जो ग्लोबुलिन प्रोटीन होती है बेसिकली तीन टाइप की होती है। एक को बोलते हैं अल्फा ग्लोबुलिन, दूसरे को बोला जाता है बीटा ग्लोबुलिन, तीसरे को बोला जाता है गामा ग्लोबुलिन। अल्फा ग्लोबुलिन और जो बीटा ग्लोबुलिन होती हैं ये कैरियर्स का काम करती हैं। वहीं गामा ग्लोबुलिन जो होता है वो एंटीबॉडी बनाता है और एंटीबॉडी वो होती है जो हमारी बॉडी को डिजीज से लड़ने, मतलब एंटीजन के अगेंस्ट क्या करती है, वर्क करती है और हमारी बॉडी को डिजीज से प्रोटेक्ट करती है। तो ये किसमें चला जाएगा, डिफेंस में। तो ग्लोबुलिन क्या करता है, डिफेंस का काम करता है, हमारी बॉडी को रोगों से प्रोटेक्ट करता है, ठीक है। तो ग्लोबुलिन का काम कहाँ हो जाता है, डिफेंस में। ग्लोबुलिन किसका काम करता है, डिफेंस का काम करता है। वहीं बात कर लेते हैं फाइब्रिनोजन की। जो फाइब्रिनोजन नामक प्लाज्मा प्रोटीन्स होती है, ये फाइब्रिनोजन प्लाज्मा प्रोटीन्स हमारे बॉडी में ब्लड क्लॉटिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। किसके लिए, ब्लड क्लॉटिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है, क्योंकि फाइब जो क्लॉटिंग की मैकेनिज्म जो हम लोग आगे पढ़ेंगे तो वहाँ पे देखेंगे लास्ट टाइम में जो प्रोथ्रोम्बिन होता है थ्रोम्बिन में कन्वर्ट कन्वर्ट होता है और थ्रोम्बिन क्या करता है, फाइब्रिनोजन को फाइब्रिन में कन्वर्ट कर देता है और फाइब्रिन एक क्या बना लेता है, नेटवर्क बना लेता है, यानी नेट लाइक स्ट्रक्चर बना लेता है, जिसमें ब्लड सेल्स आकर के मतलब रुक जाती हैं, वहीं से ब्लड क्लाट, मतलब वहीं पे ब्लड क्या होता है, क्लाट कर जाता है। तो क्या होता है, यहाँ पे बात करें तो फाइब्रिनोजन किसका काम करता है, ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प करता है। किसमें काम करता है, ब्लड क्लॉटिंग, हाँ ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प करता है। तो हमारे बॉडी में जो प्लाज्मा प्रोटीन्स होती है तीन होती हैं, एक को बोला जाता है एल्ब्यूमिन, दूसरे को बोला जाता है ग्लोबुलिन, तीसरे को बोला जाता है fibrinogen. Albumin osmotic balance create करवाता है, जिससे वाटर का कंटेंट हमारे बॉडी में बना रहता है। उसके बाद ग्लोबुलिन डिफेंस का काम करता है। वहीं बात करते हैं फाइब्रिनोजन जो प्लाज्मा प्रोटीन है ये बॉडी में ब्लड क्लॉटिंग के लिए हेल्प करती है। किसमें, ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प करती है, ठीक है। चलिए न्यूट्रिएंट जितने भी होते हैं, चाहे वो अमीनो एसिड हो, चाहे वो ग्लूकोज हो, चाहे वो फैटी एसिड हो, ये सारे के सारे न्यूट्रिएंट, ये सभी न्यूट्रिएंट्स कहाँ पे पाए जाते हैं, प्लाज्मा के अंदर ही पाए जाते हैं, ठीक है। वहीं बात करें मिनरल्स की, जितने भी मिनरल्स होते हैं, चाहे वो सोडियम हो, चाहे वो क्लोराइड आयंस हो, चाहे बाइकार्बोनेट आयंस हो, चाहे कैल्शियम आयन, ये सारे के सारे मिनरल्स कहाँ पाए जाते हैं, प्लाज्मा के अंदर ही सिचुएटेड होते हैं। और जितने भी क्लॉटिंग फैक्टर्स होते हैं ये सब प्लाज्मा के अंदर सिचुएटेड सिचुएटेड होते हैं। और प्लाज्मा हमारे ब्लड का सबसे मेजर कंपोनेंट है, कितना बनाता है, 55% ब्लड का पार्ट बनाता है, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं सेलुलर एलिमेंट की। प्लाज्मा तो समझ में आया, तो प्लाज्मा में क्या क्या चीज़ें पाई गई, प्लाज्मा में वाटर पाया जाता है, प्लाज्मा प्रोटीन्स पाई जाती हैं, मिनरल्स पाए जाते हैं, न्यूट्रिएंट पाए जाते हैं, क्लाटिंग फैक्टर्स कौन कौन से, water, plasma proteins, minerals, nutrient and clotting factor. अब हम लोग बात करेंगे cellular component of blood. Blood के कौन कौन से सेलुलर कंपोनेंट हैं, ठीक सर।
किसकी बात करने वाले हैं? सेलुलर एलिमेंट्स ऑफ ब्लड, ठीक है। ब्लड के कौन-कौन से सेलुलर एलिमेंट है? तो ब्लड के, ब्लड में तीन बेसिक टाइप की सेल्स पाई जाती हैं। जो ब्लड के सेलुलर एलिमेंट है ये बेसिकली तीन टाइप के होते हैं। एक को बोला जाता है एरिथ्रोसाइट, दूसरे को बोला जाता है ल्यूकोसाइट, तीसरे को बोला जाता है थ्रोम्बोसाइट, यानी आरबीसी, डब्ल्यूबीसी एंड प्लेटलेट्स। क्या क्या? आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स, ठीक है। तो चलिए देखते हैं हम लोग। तो ब्लड के सेल की बात करें तो ब्लड की जो सेलुलर एलिमेंट होते हैं ये तीन टाइप के होते हैं। एक को बोला जाता है इरिथ्रोसाइट, क्या बोलते हैं? एरिथ्रो, एरिथ्रोसाइट। दूसरे को बोलते हैं ल्यूकोसाइट। तीसरा जो होता है उसको बोला जाता है थ्रोम्बोसाइट। क्या बोलते हैं? थ्रोम्बोसाइट। क्या बोलते हैं? थ्रोम्बोसाइट बोलते हैं, ठीक है। अब बात कर लेते हैं इनके अदर नाम से भी होते हैं, जैसे इरिथ्रोसाइट का दूसरा नाम आरबीसी, यानी आरबीसी का दूसरा नाम, ऐसे बोल दो कि आरबीसी जो होता है उसका दूसरा नाम इरिथ्रोसाइट है। तो आरबीसी का दूसरा नाम क्या होता है? इरिथ्रोसाइट या आरबीसी। इसका नाम ल्यूकोसाइट को बोलते हैं, डब्ल्यूबीसी को बोला जाता है। किसको बोला जाता है? डब्ल्यूबीसी को ल्यूकोसाइट बोला जाता है। थ्रोम्बोसाइट किसको बोला जाता है? प्लेटलेट्स को। किसको बोला जाता है? प्लेटलेट्स को। तो प्लेटलेट्स को क्या बोला जाता है? थ्रोम्बोसाइट। प्लेटलेट्स, जो प्लेटलेट्स होते हैं इनको थ्रोम्बोसाइट बोला जाता है। तो ब्लड सेल्स कितनी टाइप की होती है? तीन टाइप की। कौन कौन सी? एरिथ्रोसाइट, ल्यूकोसाइट, थ्रोम्बोसाइट, यानी आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं जो सेल्स होती है, जो ब्लड सेल्स होती है। अब सेल है तो किसी ने किसी ने बनाया होगा, तो जो ब्लड की सेल्स होती हैं इनको ब्लड हमारे बॉडी की जो बोन मैरो की सेल्स होती है वो बनाती है। हमारे बॉडी में, आ, हमारे बॉडी में जो बोन्स होती है, जो शॉर्ट एंड लॉन्ग बोन होती है, उनके एंड पॉइंट पे अंदर जा करके बोन मैरो भरा होता है, वहाँ पे एक सेल पाई जाती है। बोन मैरो की जो सेल होती है उसको बोलते हैं मेगा कैरियोटिक सेल। क्या बोलते हैं? मेगा कैरियोटिक सेल। वही मेगा कैरियोटिक सेल इन तीनों सेल्स का फॉर्मेशन करती है, इरिथ्रोसाइट का और ल्यूकोसाइट का। वहीं जो सब सेल टूटती हैं, सेल फ्रेगमेंट जो होता है वो कन्वर्ट हो जाता है किसमें? थ्रोम्बोसाइट में। तो थ्रोम्बोसाइट क्या होता है? प्लेटलेट सेल फ्रेगमेंट होता है, ठीक है। चलिए अब एक एक सेल के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे आरबीसी। आरबीसी जो होती है ये, इसमें सबसे पहली बात तो न्यूक्लियस नहीं पाया जाता। क्या नहीं पाया जाता है? न्यूक्लियस नहीं पाया जाता। और इसमें लगभग 33% इसके सेल के अंदर ना तो न्यूक्लियस पाया जाता है आरबीसी में, ना तो माइटोकॉन्ड्रिया पाई जाती है, ना तो इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पाया जाता है, ना तो गाल्गी बॉडी पाई जाती है, ना तो लाइसोसोम पाए जाते हैं। इसके अंदर क्या होता है, लगभग 33% कंटेंट जो होता है हीमोग्लोबिन, एक रेड कलर का पिगमेंट होता है जिसको बोलते हैं हीमोग्लोबिन, वो भरा होता है। इसी वजह से ये जो सेल्स होती है कैसी दिखाई देती है, रेड कलर की दिखाई देती है। और रेड कलर की दिखाई देने के नाते इसका नाम होता है रेड ब्लड कार्पसेल्स या रेड ब्लड सेल्स बोला जाता है, ठीक है। इसकी अगर नॉर्मल रेंज की बात करें तो जो आरबीसी होती है ये five to five point five million पर मिलीमीटर क्यूब होती है। कितनी होती है? Five to five to five point five million million पर मिलीमीटर क्यूब होती है, ठीक है। मतलब एक मिलीमीटर, मतलब एक मिलीमीटर वॉल्यूम में ये लगभग 50 से लेकर के 55 लाख आरबीसी पाई जाती है, क्योंकि एक मि-, एक मिलियन में दस लाख आरबीसी, तो पाँच मिलियन में पचास लाख, फाइव पॉइंट फाइव में पचपन लाख, तो यानी एक मिलीमीटर वॉल्यूम में जो आरबीसी का रेंज होता है पाँच से पचास से लेकर के पचपन लाख आरबीसी का, अ, सेल्स पाई जाती है किसमें, एक मिलीमीटर क्यूब वॉल्यूम में। वहीं बात कर लेते हैं डब्ल्यूबीसी का जो रेंज होता है ये छः हज़ार से लेकर के आठ हज़ार होता है पर मिलीमीटर क्यूब में। कितना होता है? एक मिलीमीटर क्यूब वॉल्यूम में कितना होता है? 6000 से लेकर के 8000 होती है। वहीं बात कर ले अगर प्लेटलेट्स की, जो प्लेटलेट्स होती है इसकी संख्या डेढ़ लाख से लेकर के डेढ़ लाख से लेकर के साढ़े तीन लाख, थ्री पॉइंट फाइव लाख होती है पर मिलीमीटर क्यूब। पर मिलीमीटर क्यूब में कितनी होती है? आरबीसी, यानी आरबीसी एबंडेंट ब्लड सेल्स होती है, सबसे ज़्यादा क्वांटिटी में पाई जाने वाली जो ब्लड सेल्स होती है कौन सी होती है? आरबीसी। उसके बाद कौन सी होती है? थ्रोम्बोसाइट, बोले तो प्लेटलेट्स। फिर उसके बाद कौन होता है? ल्यूकोसाइट। कौन होता है? ल्यूकोसाइट। आरबीसी का काम क्या होता है? जो आरबीसी होती है ये ऑक्सीजन के ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प करती है। लगभग सत्तानवे परसेंट ऑक्सीजन का जो ट्रांसपोर्टेशन होता है वो ऑक्सी ये कौन करती है? आरबीसी करती है। और वहीं कार्बन डाई का जो ट्रांसपोर्टेशन होता है लगभग ये कितना करती है? पाँच से लेकर के सात परसेंट, पाँच से लेकर के सात परसेंट कार्बन डाई के ट्रांसपोर्टेशन का ट्रांसपोर्टेशन करवाती है। और सबसे ज़्यादा किसका? ऑक्सीजन का। ऑक्सीजन का 97 परसेंट ट्रांसपोर्टेशन आरबीसी करता है, ठीक है। आरबीसी में कौन करता है? हीमोग्लोबिन करता है, क्योंकि एक हीमोग्लोबिन चार ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल से बाइंड करके इसका ट्रांसपोर्टेशन करवा रहा है, ठीक है। वहीं बात कर लेते हैं डब्ल्यूबीसी की। डब्ल्यूबीसी क्या करती है? डब्ल्यूबीसी हमारे बॉडी में डिफेंस का काम करती है, बॉडी को रोगों से लड़ने का काम करती है। अभी हम लोगों ने पढ़ा कि वहाँ तो ग्लोब्यूलिन प्रोटीन कर रही है, अब यहाँ तो सर बता रहे हैं डब्ल्यूबीसी कर रही है। तो कहानी ये है कि डब्ल्यूबीसी के अंदर एक बी लिम्फोसाइट टाइप की सेल्स पाई जाती है। कौन पाई जाती है? बी लिम्फोसाइट। वो ग्लोब्यूलिन, कौन? गामा ग्लोब्यूलिन, यानी जो ग्लोब्यूलिन प्रोटीन होती है उसको एंटीबॉडी में कन्वर्ट करती है और एंटीबॉडी फिर जाती है क्या? एंटीजन, यानी जो फॉरेन पार्टिकल है, जो बैक्टीरिया आया हुआ, वायरस आया, उससे लड़ता है। तो मतलब ये क्या करती है, उसका यूज करके एंटीबॉडी बनाती है, फिर एंटीबॉडी क्या करती है, रोगों से हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट करती है। तो यानी डब्ल्यूबीसी क्या काम करती है, डिफेंस का काम करती है, हमारे बॉडी को रोगों से लड़ने की, मतलब हमारे बॉडी को रोगों से बचाती है। बात कर लेते हैं थ्रोम्बोसाइट प्लेटलेट्स की। जो प्लेटलेट्स होता है इसका काम क्या होता है, प्लेटलेट्स हमारे बॉडी में ब्लड क्लाटिंग का काम करता है। अब बात कर लेते हैं, अभी तो हम लोग ने पढ़ के आया था फाइब्रिनोजन ब्लड क्लाटिंग का काम करता है, तो प्लेटलेट्स क्या कर रहा है? प्लेटलेट्स एक, प्लेटलेट जब भी कभी हमारे बॉडी में चोट लगती है तो चोट लगती है तो ब्लड की सेल्स टिश्यू रैप्चर्ड होता है, टिश्यू रैप्चर्ड होता है तो जिस टाइम टिश्यू रैप्चर्ड होता है उस टाइम क्या होता है, ब्लड ये प्लेटलेट्स क्या होता है, एक एंजाइम्स का सिक्रीशन करता है जिसको बोलते हैं थ्रोम्बोकाइनेज। और थ्रोम्बोकाइनेज वो एंजाइम्स होता है जो क्लाटिंग को यानी ब्लड क्लाटिंग को इनिशिएट करवाने का काम करता है। और ये थ्रोम्बोकाइनेज का जो सिक्रीशन होता है कौन करता है, प्लेटलेट्स करता है। कौन करता है, प्लेटलेट्स करता है, ठीक है। तो प्लेटलेट्स क्या करता है, ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प करता है। ल्यूकोसाइट यानी डब्ल्यूबीसी क्या करती है, डब्ल्यूबीसी का पूरा नाम होता है व्हाइट ब्लड सेल्स, और ये आरबीसी का पूरा नाम क्या होता है, रेड ब्लड सेल्स। और जो डब्ल्यूबीसी होती है क्या काम, काम करती है, हमारे बॉडी में डिफेंस का काम करती है, रोगों से लड़ने मतलब रोगों से हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट करती है। और इरिथ्रोसाइट क्या करता है, आरबीसी क्या करती है, ऑक्सीजन के ट्रांसपोर्टेशन यानी गैसीय से ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प करती है। अब बात कर लेते हैं डब्ल्यूबीसी के। जो डब्ल्यूबीसी होती है ये तो बनती कहाँ पे है, बोन मैरो की सेल्स में बनती, मतलब बोन मैरो की जो सेल होती है मेगा कैरियोटिक सेल वहाँ बन, वहाँ पर बनती है। लेकिन कहानी ये है कि जो डब्ल्यूबीसी है, ये डब्ल्यूबीसी की जो सेल्स होती हैं उनके सेल्स के अंदर कुछ सेल के अंदर ग्रेन्यूल्स पाए जाते हैं और कुछ सेल के अंदर ग्रेन्यूल्स नहीं पाए जाते हैं। क्या होता है कि ये जो ग्रेन्यूल्स होते हैं गाल्गी बॉडी, क्योंकि डब्ल्यूबीसी के जो सेल होती है उसके अंदर न्यूक्लियस पाया जाता है, तो न्यूक्लियस पाया जाता है, गाल्गी बॉडी पाई जाती है, तो गाल्गी, गाल्गी बॉडी क्या करती है, उसमें ग्रेन्यूल्स का फॉर्मेशन कर देती है। तो on the basis of granules WBC को दो पार्ट में डिवाइड कर देते हैं, जिसमें ग्रेन्यूल्स पाए जाते हैं उसको बोला जाता है ग्रेनुलोसाइट, और जिसमें ग्रेन्यूल्स नहीं पाए जाते उसको बोला जाता है एक ग्रेनुलोसाइट। तो डब्ल्यूबीसी कितने टाइप की हो जाती है, दो बेसी, दो टाइप की हो जाती है on the basis of granules. देखते हैं, ठीक है। तो डब्ल्यूबीसी कितने टाइप की हो गई साहब, दो टाइप की। कौन कौन सी, ग्रेनुलोसाइट, ग्रेनुलोसाइट और दूसरी कौन सी होती है, ए ग्रेनुलोसाइट, ए ग्रेनुलोसाइट, ठीक है, ए ग्रेनुलोसाइट, ठीक साहब। अब जो ग्रेनुलोसाइट्स होती हैं, इनकी जो सेल्स होती हैं, इनके सेल के अंदर जो प्लाज्मा होता है, प्लाज्मा में ग्रेन्यूल्स पाए जाते हैं। और ग्रेनुलोसाइट बेसिकली तीन टाइप की होती है। कौन कौन सी, तीन टाइप की होती है, नाम नाम जान लेते हैं। पहली जो टाइप्स होती है उसको बोलते हैं बेसोफिल, दूसरे को बोलते हैं यूसिनोफिल, तीसरे को बोलते हैं न्यूट्रोफिल्स। तो ग्रेनुलोसाइट तीन टाइप की होती हैं, कौन कौन सी, एक को बोला जाता है बेसोफिल्स, बेसोफिल्स, दूसरे को बोला जाता है यूसिनोफिल्स, यूसिनोफिल्स। वहीं तीसरे, तीसरी जो होती है उसको बोलते हैं न्यूट्रोफिल्स। क्या बोलते हैं? न्यूट्रोफिल्स। तो ग्रेनुलोसाइट जो होती है वो तीन टाइप होती है, बेसोफिल्स, यूसिनोफिल्स एंड न्यूट्रोफिल्स। एक ग्रेनुलोसाइट, एक ग्रेनुलोसाइट जो डब्ल्यूबीसी के टाइप्स है, एक ग्रेनुलोसाइट जो सेल्स होती हैं ये दो टाइप की होती हैं। एक को बोला जाता है मोनोसाइट और दूसरे को बोलते हैं लिम्फोसाइट। एक को बोलते हैं क्या? मोनोसाइट, दूसरे को बोलते हैं क्या? लिम्फोसाइट, लिम्फोसाइट, ठीक है। चलिए साहब, दूसरे को बोलते हैं लिम्फोसाइट। तो अब बात कर लें डब्ल्यूबीसी, तो डब्ल्यूबीसी कितने टाइप की हो गई? डब्ल्यूबीसी पांच टाइप की निकल गई। On the basis of granules दो टाइप की हो गई, ग्रेन्यू, ग्रेनुलोसाइट, दूसरे को बोल दिए एग्रेनुलोसाइट। अब ग्रेनुलोसाइट तीन टाइप की होगी, कौन कौन सी? बेसोफिल्स, यूजिनोफिल्स, न्यूट्रोफिल्स। और वहीं बात कर ले एग्रेनुलोसाइट, एग्रेनुलोसाइट दो टाइप की होगी, कौन कौन सी? मोनोसाइट और लिम्फोसाइट, ठीक है। अब बात करते हैं ये जो बेसोफिल्स होती हैं, यूसिनोफिल्स होती है, न्यूट्रोफिल्स होती हैं, इनका काम क्या होता है, काम क्या होता है या इनके सबसे पहली बात तो ये जो नाम आया, ध्यान से समझना साहब, ये जो नाम आया बेसोफिल्स, यूसिनोफिल्स, न्यूट्रोफिल्स, ये on the basis of staining, staining के बिहाफ पे इनका नाम रखा गया, क्योंकि जो, जो डाई जिससे हम लोग स्टेन करते हैं, किसी भी ऑर्गेनिज्म हुआ, अगर आप उसके लिए स्टेनिंग कर, मतलब उसको स्टेन करते हैं, कलरिंग करते हैं, तो वहाँ पर डाई का यूज करते हैं। तो डाई जो होती है वो तीन टाइप की होती है, एक एसिडिक डाई होती है, दूसरी बेसिक डाई होती है, तीसरी न्यूट्रल डाई होती है। तो जो सेल्स, जो ग्रेनुलोसाइट की जिन, जिन सेल की स्टेनिंग बेसिक डाई से की जाती है उनको बोलते हैं, जिनकी मतलब जो कलर बेसिक डाई का यूज करने पे जो ग्रेनुलोसाइट की सेल्स कलर दे देती हैं उनको बोलते हैं बेसोफिल्स। क्या बोलते हैं? बेसोफिल। तो बेसोफिल क्या होती है? बेसिक डाई की वजह से, मतलब बेसिक डाई की इनकी स्टेनिंग की जाती है। वहीं बात करें यूसिनोफिल्स, यूसिनोफिल्स की जो स्टेनिंग होती है एसिडिक डाई से की जाती है, इसीलिए यूसिनोफिल्स का दूसरा नाम एसिडोफिल्स भी होता है। यूसिनोफिल्स को एसिडोफिल्स भी बोलते हैं, एसिडोफिल्स भी बोलते हैं। वहीं बात कर लें न्यूट्रोफिल्स की बात करें, अगर न्यूट्रोफिल्स की बात करें तो जो न्यूट्रोफिल्स होता है इसकी स्टेनिंग न्यूट्रल डाई से की जाती है। किससे डाई की जाती है? न्यूट्रल डाई से की जाती है, यानी न्यूट्रल डाई का यूज करने पे ये कलर देता है, इसीलिए इसका नाम क्या बन जाता है? न्यूट्रोफिल्स बन जाता है, ठीक है। तो क्या हो गया, बेसिक डाई की स्टेनिंग यानी बेसोफिल की स्टेनिंग बेसिक डाई से की जाती है, यूजिनोफिल्स की स्टेनिंग एसिडिक डाई से की जाती है, न्यूट्रोफिल्स की स्टेनिंग न्यूट्रल डाई से की जाती है। चलिए साहब अब बात कर लेते हैं कि ये जो यूसिनोफिल्स, बेसोफिल्स और न्यूट्रोफिल्स हैं इनका काम क्या होता है। जो यूसिनोफिल्स होता है ये कई कई सारे टाइप्स के केमिकल का सिक्रीशन करता है। कौन कौन से केमिकल का सिक्रीशन करता है सर? ये कौन कौन से केमिकल का? ये सीरोटोनिन, हिपैरिन एंड हिस्टामिन नामक केमिकल का सिक्रीशन करता है। किसका किसका? सीरोटोनिन, किसका किसका साहब? सीरोटोनिन, Heparin, histamine, histamine and heparin, heparin, इन सबका फॉर्मेशन कौन करता है? बेसोफिल्स। बेसोफिल क्या करता है? सीरोटोनिन, हिस्टामिन और हिपेरिन नामक केमिकल्स का फॉर्मेशन करता है। और ये जो सीरोटोनिन, हिस्टामिन्स होते हैं ये हमारे बॉडी में इन्फ्लामेटरी रिस्पॉन्स देते हैं। जब हमको कभी भी चोट लगती है या कहीं पे हम इंजर्ड होते हैं तो हमारी बॉडी में उस पर्टिकुलर एरिया में जलन होती और स्वेलिंग आ जाती है, सूजन आ जाती है। और ये जो स्वेलिंग और जलन होती है, मतलब सूजन आ जाती है और जो जलन होता है, पेन होता है, ये इसके लिए रिस्पॉन्सिबल कौन होता है? हिस्टामिन और सीरोटोनिन होता है। ये जलन और स्वेलिंग हिस्टामिन और सीरोटोनिन की वजह से आती है। दूसरा जो केमिकल होता है हिपेरिन। जो हिपेरिन होता है इसको बोलते हैं एंटी क्लॉटिंग फैक्टर। ये क्या होता है? एंटी क्लॉटिंग फैक्टर्स होता है। ये ब्लड के क्लॉट करने को रोकता है। हमारे बॉडी में ब्लड क्या होता है? सर्कुलेट होता रहता है, लेकिन ब्लड क्लॉट नहीं करता है। जैसे हमको चोट लगती है तो ब्लड बॉडी से बाहर आता है और क्लॉट कर जाता है। तो हमारे बॉडी में सर्कुलेटरी सिस्टम में ब्लड के सर्कुलेशन होते रहते हैं और उसकी जो क्लॉटिंग नहीं होती है उसके पीछे मेन कारण कौन होता है? हिपेरिन। हिपेरिन की वजह से हमारे सर्कुलेटरी सिस्टम से ब्लड क्लॉट नहीं करता है। ठीक है, अब बात करते हैं यूजिनोफिल्स। ये जो यूजिनोफिल्स होता है, ये यूजिनोफिल्स एक विशेष मैकेनिज्म मतलब एक विशेष वर्क को परफॉर्म करता है जिसको बोलते हैं एलर्जी। हमारे बॉडी में एलर्जी की बात कर लेते हैं। एलर्जी हमारे बॉडी में जब भी कभी एलर्जी होती है तो उस टाइम में क्या होता है, यूजिनोफिल्स का नंबर बढ़ जाता है। कहानी क्या होता है, एलर्जी कोई बीमारी नहीं होती। कहानी ऐसे है कि हमारे बॉडी में जब कोई फॉरेन पार्टिकल इंटर्ड करे लेकिन वो हमारे बॉडी को नुकसान ना पहुंचाए, बट उसके अगेंस्ट हमारी बॉडी क्या करे, एंटीबॉडी बना ले, तो उसी को कंडीशन को बोलते हैं क्या, एलर्जी बोलते हैं। ऐसे हम सपोज that मान के चलिए कि किसी के घर में कोई मेहमान आया, अब घर वाले क्या कर रहे हैं, उसको पहचान नहीं रहे हैं, तो घर वाले सोचेंगे कि ये कोई बाहर का आदमी है जो हमारे ऊपर मतलब हमको नुकसान पहुंचा सकता है, तो उसके अगेंस्ट क्या करेंगे, घर वाले तैयारी कर लेंगे कि इसको भगाया कैसे जाए। तो भगाने के लिए बाद में पता चला कि वो तो बाहर जो इंसान आया वो तो मेहमान है, वो तो हमारे घर पे आया, हम मतलब हम लोगों के बीच में रहेगा, लेकिन वो हमको नुकसान नहीं पहुंचाए, कुछ दिन के बाद चला जाएगा। लेकिन हमने क्या किया, उसके लिए जो तैयारी की, तैयारी किया मतलब उसको भगाने के लिए कुछ ना कुछ तो किया होगा, वो जो चीज़ें तैयारी की वो हमारी नुकसान चली जाएंगी। ठीक उसी तरीके से हमारे बॉडी के अंदर जब हमारे बॉडी के अंदर कोई वेस्ट मतलब फॉरेन पार्टिकल इंटर्ड करता है, लेकिन वो हमारे बॉडी को क्या करता है, नुकसान नहीं पहुंचाता है, लेकिन हमारी बॉडी क्या करती है, उसके अगेंस्ट उसको एंटीजन दुश्मन समझ करके क्या कर लेती है, एंटीबॉडी बना लेती है। लेकिन अब जो एंटीबॉडी बन गई है वो तो एलर्जी की वजह से बीमारी तो होगी, लेकिन एंटीबॉडी जब बन गई है तो क्या करेगी, हमारी बॉडी में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स क्रिएट कर देती है, जिसकी वजह से क्या होती है, स्नीजिंग होना, नेजल डिकंजेशन होना, और रनिंग नोज होना, ये सब जुकाम जैसे सिम्टम्स आना, ये सब सारे सिम्टम्स आने लगते हैं। इसी कंडीशन क्या बोल दिया जाता है? एलर्जी बोल दिया जाता है। क्या बोल दिया जाता है? एलर्जी। और जो एलर्जी होता है किसकी वजह से होता है? इओसिनोफिल्स की नंबर के बढ़ने की वजह से होता है। ठीक है, वहीं बात कर लेते हैं न्यूट्रोफिल्स। न्यूट्रोफिल्स को बोलते हैं फेगोसाइटिक सेल। क्या बोलते हैं? फेगोसाइटिक सेल्स। ऐसी सेल्स होती हैं जो हमारे बॉडी में पेट्रोलिंग करती रहती हैं, घूमती रहती है, और सेल के पास जो सेल के स्पेस, जैसे दो सेल्स होते हैं, सेल्स के बीच में जो स्पेस होता है बोल दिया जाता है उसको इंट्रासेलुलर स्पेस। उस इंट्रासेलुलर स्पेस में अगर कोई भी फॉरेन पार्टिकल, कोई भी बैक्टीरिया अगर आकर के पहुंचा है तो ये सेल्स क्या कर देती हैं, उसको मार देती हैं, इनको मतलब किल कर देती हैं, मतलब उसका डेथ, मतलब उसकी डेथ करवा देती हैं, उसको डिस्ट्रॉय कर देती हैं। तो ऐसी सेल्स को बोला जाता है फेगोसाइटिक सेल। क्या बोला जाता है? फेगोसाइटिक सेल। ऐसी सेल को क्या बोलते हैं? फेगोसाइटिक सेल। तो न्यूट्रोफिल्स क्या होती हैं? फेगोसाइटिक सेल्स होती हैं। अगर हमारे बॉडी में कोई फॉरेन पार्टिकल इंटर हो गया तो क्या करती हैं, उसको किल कर देती हैं। ठीक है, वहीं बात कर लेते हैं एग्रेनुलोसाइट। एग्रेनुलोसाइट वह सेल्स होती हैं, समझ गया, एग्रेनुलोसाइट वह सेल्स होती है जिसके मतलब सेल के अंदर ग्रेन्यूल्स नहीं पाए जाते, इनके सेल के अंदर ग्रेन्यूल्स नहीं पाए जाते हैं। ये एग्रेनुलोसाइट जो होती है दो टाइप की होती है, एक को बोला जाता है मोनोसाइट, दूसरे को बोला जाता है लिम्फोसाइट। मोनोसाइट की प्रॉपर्टी सेम उसी तरीके से होती है जैसी प्रॉपर्टी न्यूट्रोफिल्स की होती है। न्यूट्रोफिल्स की क्या प्रॉपर्टी है? न्यूट्रोफिल्स क्या करता है, न्यूट्रोफिल्स फेगोसाइटिक नेचर का होता है। ये क्या करता है, फॉरेन पार्टिकल्स, अगर बाहर से कोई फॉरेन पार्टिकल्स आया है या कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म आया उसको मार देता है। सेम वही कंडीशन मोनोसाइट की होती है। मेनोसाइट मोनोसाइट भी फेगोसाइटिक सेल्स होती हैं, ये भी फॉरेन पार्टिकल या बैक्टीरिया को किल करने का काम करते हैं। ठीक है, अब बात कर लेते हैं लिम्फोसाइट। लिम्फोसाइट हमारे बॉडी के जो डिफेंस सिस्टम के जो राजा होते हैं वो होते हैं कौन? लिम्फोसाइट होते हैं। लिम्फोसाइट हमारे बॉडी के डिफेंस मैकेनिज्म यानी हमारे बॉडी को रोगों से लड़ने के लिए जो मेन सिस्टम्स है वो कौन होता है? लिम्फोसाइट्स होता है। Lymphocyte is the king of our immunity. हमारे इम्यूनिटी का जो होता है किंग किसको बोला जाता है? लिम्फोसाइट का, लिम्फोसाइट को बोला जाता है। और लिम्फोसाइट दो टाइप के होते हैं, कौन कौन से होते हैं देखेंगे। एक को बोला जाता है बी लिम्फोसाइट, एक को बोलते हैं क्या? बी लिम्फोसाइट, दूसरे को बोलते हैं टी लिम्फोसाइट। अब बात कर लेते हैं ये इसको बी लिम्फोसाइट क्यों कहते हैं, इसको टी लिम्फोसाइट क्यों कहते हैं। लिम्फोसाइट दो टाइप के हो गए, एक को बोलते हैं बी लिम्फोसाइट, एक को बोलते हैं टी लिम्फोसाइट। तो बी लिम्फोसाइट क्या होते हैं, टी लिम्फोसाइट क्यों क्या होते हैं, या उनके नाम बी लिम्फोसाइट टी लिम्फोसाइट क्यों कहे गए? क्योंकि जो लिम्फोसाइट्स होती है ये बनी कहाँ होगी? बोन मैरो के अंदर। अब कहानी एक जितनी डब्ल्यू बी सी बोन मैरो के अंदर बनी है तो लिम्फोसाइट भी तो बोन मैरो के अंदर बनी होगी, ठीक है, बोन मैरो के अंदर बनी। अब जो बोन मैरो के अंदर बनी तो उसमें से कुछ लिम्फोसाइट्स बोन मैरो में ही मेच्योर हो जाती हैं, लेकिन कुछ लिम्फोसाइट बोन मैरो में मेच्योर नहीं होती हैं। वो हार्ट के पास एक ग्लैंड मतलब इंडोक्राइन ग्लैंड होती है जिसको बोलते हैं थाइमस ग्लैंड, वहाँ से सिक्रीट होने वाला जो हार्मोन्स होता है उसको बोलते हैं थाइमोसिन। थाइमोसिन की प्रेजेंस में जाकर के क्या होती हैं, मेच्योर होती है। जो लिम्फोसाइट थाइमोसिन की प्रेजेंस में जाकर के मेच्योर होती हैं उनको बोला जाता है टी लिम्फोसाइट, और जो लिम्फोसाइट हमारे बॉडी में बोन मैरो में जाकर के मेच्योर हो जाते हैं उसको बोला जाता है बी लिम्फोसाइट। ये जो बी लिम्फोसाइट्स होता है ये क्या करता है, एक ऐसी मतलब एक हमारे डिफेंस मैकेनिज्म का एक ऐसा राजा होता है जो खुद नहीं लड़ने जाता है, अपनी आर्मी को बना, आप अपनी आर्मी को डिफेंस में लगाता है, लड़ने में लगाता है। और ये बी लिम्फोसाइट हमेशा एंटीबॉडी का फॉर्मेशन करता है और एंटीबॉडी क्या करती है, लोगों से हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट करती है। वहीं टी लिम्फोसाइट की बात कर लें तो tell T lymphocyte cell mediated immunity देती है। टी लिम्फोसाइट खुद ही जा करके रोगों को, रोगों से लड़ने, लड़ती है और उस जिस जिस माइक्रो ऑर्गेनिज्म से लड़ती है उसकी मेमोरी बना करके अपनी बॉडी में मतलब अपने पास रख लेती है। जब भी कभी दूसरी बार उस माइक्रो ऑर्गेनिज्म का अटैक होता वो तुरंत के तुरंत क्या करती है, बी लिम्फोसाइट को इन्फॉर्म करती है कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म हमारी बॉडी में एक बार पहले अटैक कर चुका होता है। तुरंत बी लिम्फोसाइट उस टाइप की एंटीबॉडी का यूज करके उसको रोक देता है, जिससे दूसरी बार की जो डिजीज होती है, पहली बार तो बहुत सीवियर फॉर्म में होती है, लेकिन दूसरी बार में उसकी इंटेंसिटी कम हो जाती है, ठीक है। तो बी लिम्फोसाइट और टी लिम्फोसाइट हमारे बॉडी में डिफेंस का काम करते हैं, रोगों से लड़ा मतलब रोगों से हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट करते हैं, ठीक है। तो बात कर लें डब्ल्यूबीसी दो टाइप के, ग्रेनुलोसाइट, एग्रेनुलोसाइट। ग्रेनुलोसाइट तीन टाइप के, बेसोफिल्स, यूजिनोफिल्स, न्यूट्रोफिल्स। एग्रेनुलोसाइट दो टाइप की, मोनोसाइट एंड लिम्फोसाइट। लिम्फोसाइट दो टाइप के, B lymphocyte and T lymphocyte, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज एक और है साहब, एक चीज छूट रहा है, बेसोफिल्स जो होता है इसमें जो न्यूक्लियस होता है, इसके जो न्यूक्लियस का शेप होता है वो किडनी शेप का न्यूक्लियस होता है। वहीं यूजिनोफिल्स का जो न्यूक्लियस होता है बाई लोब, इसमें दो लोब पाए जाते हैं इसके न्यूक्लियस में। वहीं बात कर लेते हैं न्यूट्रोफिल्स, न्यूट्रोफिल्स का जो न्यूक्लियस होता है इसमें दो से लेकर के पांच लोब पाए जाते हैं। और मोनोसाइट का भी न्यूक्लियस जो होता है वो किडनी शेप का होता है। तो मोनोसाइट का न्यूक्लियस कैसा होता है, किडनी शेप का। बेसोफिल्स का न्यूक्लियस किडनी शेप का, यूजिनोफिल्स का न्यूक्लियस बाइलोब्ड होता है, न्यूट्रोफिल्स का न्यूक्लियस मल्टी लोब यानी दो से लेकर के पांच लोब पाए जाते हैं, पांच लोब पाए जाते हैं, ठीक है। बेसोफिल्स का काम क्या होता है, इन्फ्लामेटरी रिस्पॉन्स देता है due to secretion of serotonin, histamine और हिपैरिन, ठीक है। वहीं यूजिनोफिल्स की बात करें, यूजिनोफिल्स का काम क्या होता है, एलर्जिक रिस्पॉन्स देता है। न्यूट्रोफिल्स का काम क्या होता है, फेगोसाइटिक नेचर की होती है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म को किल करने का काम करती हैं। एग्रेनुलोसाइट दो टाइप होती है, monocyte and lymphocyte. Monocyte phagocytic nature की होती है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म को किल करती है।
और लिम्फोसाइट दो टाइप होते हैं, एक बोलते हैं बी लिम्फोसाइट, दूसरे को बोलते हैं T lymphocyte. B lymphocyte antibody बना करके हमारी बॉडी को रोगों से प्रोटेक्ट प्रोटेक्ट करता है। इस टाइप के इम्यूनिटी को बोला जाता है ह्यूमोरल इम्यूनिटी। वहीं जो टी लिम्फोसाइट्स होता है वो क्या करता है, खुद सेल से जा करके, मतलब खुद स्वयं से जा करके माइक्रो ऑर्गेनिज्म को किल करता है और उसकी मेमोरी बनाकर अपने पास रख लेता है। इस तरीके की इम्यूनिटी को बोला जाता है सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी। क्या बोलते हैं? Cell mediated immunity. तो डब्ल्यूबीसी क्या होगी? डब्ल्यूबीसी के दो टाइप, कौन कौन से? ग्रेनुलोसाइट, एग्रेनुलोसाइट। एक वो बोलते हैं यूजिनोफिल्स, बेसोफिल्स, न्यूट्रोफिल्स। वहीं एग्रेनुलोसाइट में दो होते हैं, मोनोसाइट एंड लिम्फोसाइट। कौन कौन होते हैं? Monocyte and lymphocyte. Thank you बच्चों।